Good morning friend, welcome to Crack Pratham. आज तारीख 29 अप्रैल 2021 है और हमें the Hindu and others news को डिस्कस करना। आज का जो हमारा टॉपिक होगा, पहला है global military expenditure 2020, automated lane keeping system, Python 5 air to air missile, Asian Development Bank, 93rd academic award यानी कि ऑस्कर अवार्ड से संबंधित। ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर ये जो रिपोर्ट है इसे जो प्रस्तुत किया है सिप्री, सिप्री यानी कि Stockholm International Peace Research Institute. इसमें कहा गया है कि 2020 कोविड नाइन्टीन के लिए प्रसिद्ध था, यानी कि स्वास्थ्य पर काफ़ी खर्च किया गया, लेकिन इसके बावजूद जो मेजर राष्ट्र हैं उन्होंने अपने मिलिट्री व्यय को रोका नहीं और काफ़ी खर्च किया आगे बढ़ करके। जैसे आप देखिए यूएसए के द्वारा 778 बिलियन डॉलर खर्च किया, जो कि 2019 से 2.1% अधिक है। इसी प्रकार से चाइना दो सौ बावन बिलियन डॉलर और भारत 72.9 यानी कि 73 बिलियन डॉलर खर्च किया है मिलिट्री व्यय पे, जो कि पिछले वर्ष यानी कि 2019 से 4.4% अधिक है। बात करके जीडीपी की, तो यूनाइटेड स्टेट अपने जीडीपी का 3.7% जो है खर्च करता है मिलिट्री व्यय पे, चाइना 1.7% और इंडिया जो है 2.9% खर्च करता है किस पे, मिलिट्री व्यय पे। टोटल जो मिलिट्री व्यय किया गया है ग्लोबल स्तर पर वो इस वर्ष 1981 बिलियन डॉलर खर्च किया गया, जो कि पिछले वर्ष से 2.6% अधिक है। इसमें कहा गया है इस रिपोर्ट में कि एक तरफ ग्लोबल जीडीपी जो है 4.4% जो है श्रिंक हो रही है, यानी गिर रही है, और ये रिपोर्ट ये जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होता है उसके द्वारा भी यह बात की गई है। लेकिन इसके बावजूद जो है मिलिट्री एक्सपेंडिचर कम नहीं हुआ, बल्कि क्या हुआ, इस पैंडेमिक में भी बढ़ा है, इंक्रीज हुआ है। एक और रिपोर्ट प्रस्तुत किया गया था सिप्री के द्वारा 16 मार्च 2021 को हमने इसे पढ़ा भी था। तो अभी जो रिपोर्ट हमने देखा ऊपर वो क्या था, वो व्यय से संबंधित था, लेकिन ये जो रिपोर्ट है ये आयात और निर्यात से संबंधित था। तो इस रिपोर्ट में कहा गया था कि भारत, भारत जो है 2011 से 15 और 2016 से 20 के दौरान यानी कि इन वर्षों में इनका जो आयात है वो 33% तक वो क्या हुआ, डिक्रीज यानी कि कम हुआ है। अब हमने ऊपर पढ़ा कि एक तरफ भारत सरकार जो है अपना व्यय बढ़ा रही है, तो फिर ये एक प्रकार से इंपोर्ट कैसे कम हो गया, जैसे दोनों में कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है, क्योंकि ये जो भारत सरकार, अब आपने सुना होगा आत्मनिर्भर भारत, इसके तहत कई सारे स्टार्टअप इंडिया में शुरू किए गए हैं और इसके कारण जो मिलिट्री व्यय विदेशों पे खर्च ना होकर के हमारे देश में ही यहाँ पर वेपन बनाए जा रहे हैं डीआरडीओ के द्वारा और अन्य स्टार्टअप्स के द्वारा, तो खर्च तो बढ़ रहा है ना, तो इसमें कोई बात नहीं। तो बात करें यहाँ पर दूसरे, तो रसिया जो है हमारा इसी रिपोर्ट में शामिल किया गया था कि रसिया आज भी हमारा सबसे बड़ा आयातक यानी कि वहाँ से भेजने वाला निर्यातक राष्ट्र है। और लेकिन यहाँ पे चेंजिंग क्या आई है कि यूएसए जो कि हमारा 2011 से 15 के बीच में क्या था, सेकंड था, यानी कि वहाँ से निर्यात करता था दूसरा राष्ट्र, लेकिन अब वो बदल गया है, दूसरे स्थान पर अब फ्रांस आ गया है, तीसरे पे इजराइल और यूएसए क्या है चौथे स्थान पे चला गया है। बात करें SIPri की तो इसे बनाया गया था 6 मई 1966 को स्टॉकहोम में और इसका जो हेडक्वार्टर है ओस्लो है नॉर्वे में। नेक्स्ट है AUTOMATED LANE KEEPING SYSTEM, A L के, ये जो ALKS System है इसे ब्रिटेन में शुरू किया गया। यहाँ पे देखिए ये जो ये जो ब्रिटेन है यूनाइटेड किंगडम पहला ऐसा राष्ट्र है जो कि सेल्फ ड्राइविंग जो व्हीकल होते हैं उनको मॉनिटर करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए एक कानून बनाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो AUTOMATED LANE KEEPING SYSTEM है यानी कि स्वचालित लेन सिस्टम, स्वचालित यहाँ पर देखिए ये जो लेन बनाया गया है इस प्रकार से, तो इसी लेन में इन वाहनों को चलना है। अगर इनसे बाहर ये जाते हैं तो इन पर जुर्माना लगाया जाएगा या फिर एक तय की गई है कि इनकी जो स्पीड होगी 60 किलोमीटर प्रति घंटा होगी, इससे अधिक इनका स्पीड नहीं होगा। ऐसा इसलिए ताकि एक्सीडेंट रुके, नियमबद्ध रूप से वाहन संचालित हो सके। तो इन सड़कों में इसके अलावा जो स्वचालित कार होते हैं इसमें भी जो जीपीएस लगे होते हैं, इससे क्या होगा कि जैसे कि मान लीजिए ये दूरी है, अब ये 10 मीटर की है, अगर ये जैसे ही 9 मीटर जाएगा क्या होगा यहाँ पे ये दोनों कार एक दूसरे से टकराने से पहले ही रुक जाएंगे, तो एक्सीडेंट कम होंगे, कम होंगे या रुक ही जाएंगे। तो ALKS System किसने डेवलप किया है आप यहाँ पे देखिए, और इसे रेगुलेट करने के लिए कौन सबसे पहले दुनिया में कानून बना रहा है, तो यूनाइटेड किंगडम। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टकराने से बच सकते हैं, एक दूसरे को मैसेज कर सकते हैं, इसमें कैमरा जो लगे हुए हैं उससे बहुत सारे यहाँ पे कार्य आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है Python 5 air to air missile के बारे में। ये जो एयर टू एयर मिसाइल है, पाइथन इसका नाम रखा गया है, तो ये पांचवी पीढ़ी का एयर मिसाइल सिस्टम है जिसे जोड़ा गया है तेजस में। ये देखिए ये जो है ये तेजस विमान है ये वाली, और ये जो पाइथन है ये कौन सा है, ये वाला देखिए, यह है Python 5 air to air missile. इसे अभी ट्रायल के तौर पर जोड़ा गया। नेक्स्ट है एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में। ये जो बैंक है इसमें ये जो रिपोर्ट प्रस्तुत की है इसने बात की है कि जो भारत का जो जीडीपी ग्रोथ है 2021-22 में 11% होगा और जो पिछले वर्ष था 8% था। तो ये जो है पिछले वर्ष जो अनुमान लगा था वो भी फेल हो गया था, आपको पता है कोविड नाइन्टीन के कारण। और ये जो रिपोर्ट बनाया गया यह भी एंड मार्च तक के जो डेटा है उसी के आधार पर बतलाया गया है, इसलिए इस रिपोर्ट में एक वार्निंग भी दिया गया कि यह असफल भी हो सकता है, क्योंकि आपको भी पता है हेल्थ पर काफ़ी इंफ्रा जो एक्सपेंडिचर है वो काफ़ी बढ़ रहा है। तो ये जो 11% कितने फोरकास्ट किया है एडीबी के, तो एडीबी के बारे में बात करें तो इसे बनाया गया था 19 दिसंबर 1966 को। यहाँ पे देखिए आप, और इसका मुख्यालय फिलीपींस यहाँ पे। नेक्स्ट है नाइन्टी थर्ड एकेडमिक अवार्ड के बारे में, यानी कि ऑस्कर अवार्ड। तो ये जो बेस्ट पिक्चर का जो अवार्ड दिया गया है ये नोमैडलैंड को दिया गया है। इसके अलावा बेस्ट डायरेक्टर जो कि एक रिकॉर्ड यहाँ पे बनाया गया है कि सेकंड महिला डायरेक्टर है, यहाँ पे आप देखिए क्लोई जाओ जो कि चीनी मूल की है, तो ये भी नोमैडलैंड की डायरेक्टर है जिन्हें बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया। और बेस्ट डॉक्यूमेंट्री जो फीचर फिल्म है वो my octopus teacher, best actor, best actress यहाँ पे आपको दिया गया है। आपको ज़्यादा याद नहीं रखना है, इसमें बेस्ट पिक्चर को आप याद रखिए छोटे एग्जाम अगर दे रहे तो, और उसके अलावा यहाँ पे डायरेक्टर का। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching Crack Pratham.